हमारे साथ अब समित चौहान भी जुड़े हैं। संकेत अच्छे बने हुए हैं। एस Nifty एक चौथाई परसेंट ऊपर है और ये 10,400 के काफी करीब है। मेरे साथ सुमित भी जुड़े हैं और Goldman Sachs ने भारत में अब ये संभावना जताई है कि अगले एक आध साल में RBI की तरफ से ब्याज की दरें घटाना तो दूर, उल्टा बढ़ोतरी देखने को मिल सकती है। और उसकी वजह भी यह है कि जो डीमोनेटाइजेशन और जीएसटी रोल आउट का इंपैक्ट देखने को मिला था वो Goldman Sachs को लगता है काफी हद तक न्यूट्रलाइज हो जाएगा और ग्रोथ की जो रफ्तार है वो बढ़ेगी। तो सुमित, अब ये तो उल्टा हो गया क्योंकि बाजार तो सोच रहा था कि शायद कहीं रिलीफ आए, शायद कहीं रिलीफ आए, बट it seems कि ये तो रिवर्स होगा उसका।
इनफैक्ट मेहर, इसमें एक फुट नोट उन्होंने डाला है, महँगाई वो क्रूशियल रहेगी। उन्होंने ये बात बोली है कि महँगाई ही सब कुछ हो गई, गेम चेंजर होगी। जिस तरह महँगाई के अंदर एक बढ़ोतरी आ रही है, शायद RBI यहाँ से कटौती तो दूर, लेकिन हाँ बढ़ोतरी भी जरूर यहाँ पर फोकस कर सकती है। उन्होंने ये बात की कि क्रूड या फिर बाकी फ्यूल जो है, स्पेशली कोल और जो जिस तरह से एचआरए बढ़ाया गया है वो क्रूशियल रहेगा, जिसकी वजह से महँगाई और शायद बढ़ते हुए दिखाई पड़ सकती है। और ये बढ़ती महँगाई RBI के ऊपर फर्दर प्रेशर डालेगा कि अपने रेट्स को हाइक करें। अब रेट कटौती की तो बात नहीं है, लेकिन रेट हाइक करें, ऐसा हो सकता है। और अगर एक रेट हाइक होता भी है तो करीब करीब पिछहत्तर बेसिस पॉइंट यानी तीन चौथाई है। उन्होंने ये भी कहा है कि तीन बार में बढ़ोतरी होगी। इसको जो है RBI ने, उन्होंने Goldman Sachs ने एक टाइमलाइन भी दी है, उस टाइमलाइन के अकॉर्डिंग ही यहाँ पर रेट हाइक होगा। पहला Q three F Y nineteen यानी अब से ठीक एक साल बाद रेट हाइक हो सकता है। दूसरा Q four F Y nineteen यानी कि दूसरी छमाही में एफ I nineteen के, और Q two F Y twenty, F Y twenty की दूसरी तिमाही के अंदर, ये तीन ऐसी टाइमलाइन है जबकि उनको लगता है कि इसमें रेट हाइक हो सकता है RBI की तरफ से। साथ साथ उन्होंने भी कहा कि साढ़े पांच परसेंट के आसपास महँगाई जो है वो सस्टेन करने की उम्मीद है। रही बात आपने जो दूसरा पहलू बोला ग्रोथ को लेकर, उन्होंने यहां पे ये बात साफ कर दी है कि जो जीडीपी ग्रोथ है उसमें एक इंप्रूवमेंट रहेगा, करीब करीब आठ परसेंट रहने का अनुमान है। एक तरफ महँगाई ज्यादा रहेगी, RBI ब्याज दर बढ़ा सकता है, दूसरी तरफ क्योंकि डीमोनेटाइजेशन, जीएसटी जैसे जो अब तक हेडविंड्स रहे हैं वो काफी हद तक ईज आउट हो जाएंगे और उसकी वजह से जो ग्रोथ है उसमें एक इंप्रूवमेंट आता हुआ दिखाई पड़ेगा, आठ फीसदी के आसपास का इंप्रूवमेंट रहेगा। और उसके अलावा बैंकिंग रिकैपिटलाइजेशन से भी जो बैंकिंग है उसमें इंप्रूवमेंट आएगा और इकोनॉमी के अंदर भी एक अच्छी रफ्तार आते हुए दिखाई पड़ेगी। और साथ ही साथ जो ओवरऑल बैंकिंग सिनेरियो है उसमें भी एक इंप्रूवमेंट की उम्मीद लगा रहे हैं, at least second half of F Y nineteen या फिर एफ I twenty तक आते आते यहाँ पर इंप्रूवमेंट आएगा। तो दो क्रूशियल फैक्टर है, पहला interest rates को लेकर जिसमें उन्होंने महँगाई को की फैक्टर बताया है, और दूसरा ग्रोथ को लेकर जहां पर उन्होंने बैंकिंग को माना है कि एक अच्छी ग्रोथ आने वाले टाइम में दे सकता है।
हम्म, लेकिन मेरे बाजार को फैक्टर इन कैसे करेगा, क्योंकि ये लेटर हाफ की बात हो रही है, एफ I nineteen दूसरी छमाही में जाके ब्याज दरें बढ़ने का अनुमान।
देखिए, मुझे नहीं लगता कि इस समय इससे कोई बुल्स बहुत ज़्यादा चिंतित होंगे, इस तरह की रिपोर्ट्स आती हैं।
मार्केट इसे एनालाइज भी करता है, लेकिन फिर जो डेटा आता है उसे भी देखता है। और फिलहाल जिस तरह का माहौल है, तीन बार रेट बढ़ाना RBI के लिए वैसे ही काफ़ी मुश्किल होगा, अगले साल में थोड़ा सा चैलेंजिंग होगा। लेकिन हाँ, ये ज़रूर है कि ये जो खबर है वो डेफिनेटली इम्पॉर्टेंट है इस लिहाज से कि RBI के पास रूम कम है रेट घटाने के लिए, ये सभी जानते हैं। समेत, अब आप क्या कर रहे हैं इस समय, खासकर जो पीएसयू बैंक है उस पर आपका व्यू क्या है समित?
देखिए, अगर पीएसयू बैंक्स की बात करें तो ऑफ लेट हमने कंसोलिडेशन देखा था, एक gradual decline after you know recapitalisation के बाद एक थर्टी फोर्टी परसेंट का एक जंप देखा था ओवरऑल पीएसयू बैंकिंग स्पेस में। Within this space you know PNB एक ऐसा स्टॉक है जो you know हमें काफ़ी अच्छा लग रहा है। मे बी आपको मोमेंटम यहाँ पे नहीं मिलेगा क्योंकि थोड़ा बहुत हमने lack of you know follow buying दिखा था इसमें, बट uh, अगर कोई मीडियम टर्म व्यू से देखना चाहता है और within this space PNB, Bank of Baroda काफ़ी ज़्यादा अच्छे लग रहे हैं, तो हमें लगता है कि पीएनबी में हर एक डे पे एक बाइंग अपॉर्चुनिटी होनी चाहिए और 180 के आसपास हम एक अच्छा खासा सपोर्ट ये स्टॉक के लिए देख रहे हैं।
हम्म, चलिए ब्रोकिंग हाउसेस की बात हो रही है, अभी Goldman Sachs का हमने जिक्र किया, लेकिन ब्रोकिंग हाउसेस के रडार पर कुछ सेक्टर्स भी हैं, कुछ स्टॉक्स भी हैं जो आपके रडार पर भी रहने चाहिए और साक्षी उनको आइडेंटिफाई कर, लेकर आई है। साक्षी, एक तो ये दो सेक्टर्स हैं, आईटी और टेलीकॉम, इसके ऊपर रिपोर्ट्स आई हैं, बताइए आप।
Absolutely Rajat, you are right. Credit Suisse ने यहाँ पर टेलीकॉम पर एक रिपोर्ट जारी की है। पहले तो उनका ये मानना है जो इंटेंसिव कंपटीशन या लीडरशिप की जो लड़ाई है पूरे इस सेक्टर में वो दूर होने से काफ़ी कम है। अभी भी यहाँ पर जो कंपटीशन है काफ़ी इंटेंसिव है। उन्होंने दो स्टॉक्स जो कि ओल्ड प्लेयर्स हैं उनके ऊपर रेटिंग दी है। यहाँ पर एयरटेल के ऊपर न्यूट्रल रेटिंग को बरकरार रखा है, लक्ष्य फोर थर्टी का दिया है। आइडिया पर अभी भी अंडर परफॉर्म रेटिंग दी है और लक्ष्य सेवेंटी का दिया है। तो कहीं ना कहीं प्रेशर अभी भी बरकरार रहेगा, ये क्रेडिट स्विस का मानना है। आईटी सेक्टर की आपने बात करी, यहाँ पर सीएलएसए ने अपनी रिपोर्ट जारी की है। उनका मानना है रिटेल सेक्टर और टेलीकॉम सेक्टर में जो भी चैलेंजेस हैं वो डेफिनेटली प्रेशर प्रोवाइड कर रहे हैं आईटी सेक्टर को। और इंश्योरेंस सेक्टर में हालाँकि कुछ रिलीफ है, यहाँ पर डिमांड में सुधार देखने को मिल रहा है, तो यहाँ से बिजनेस पॉजिटिव होता हुआ नजर आएगा। ज्यादातर कंपनियों का उनका मानना है कि मार्जिन में डेफिनेटली पॉजिटिव मोमेंटम देखने को मिलेगा। ऑन दी अदर हैंड उन्होंने कहा है कि एचसीएल टेक्नोलॉजीज और इन्फोसिस अभी भी सेक्टर में उनके टॉपिक्स हैं, नतीजों के लिहाज से भी, परफॉर्मेंस के लिहाज से भी यहाँ पर बेहतर प्रदर्शन देखने को मिलेगा।
अच्छा मिस्टर हरिहर, एक बार ये टेलीकॉम स्टॉक्स पे आप भी बताएँ, क्योंकि क्रेडिट सुइस की रिपोर्ट के आधार पर तो टारगेट डाउनसाइड के हैं, लेकिन आइडिया सेलुलर लगातार चढ़ता स्टॉक है, माना दो तिमाही से लगातार घाटा पोस्ट कर रहा है कंपनी, लेकिन ऑपरेटिंग प्रॉफिट पोस्ट करती है आइडिया सेलुलर, और जब मर्जर होगा वोडाफोन का तो इनकी बुक्स सुधरने के आसार काफी ज्यादा हैं। आप टेलीकॉम पे क्या पॉजिटिव बेट ले रहे हैं या फिर आपने प्रॉफिट बुकिंग एडवाइस की?
नहीं, हम टेलीकॉम पे पिछले छह सात महीनों से कॉशियस है और हमारा मानना है कि जिस तरह से जियो का You know एक स्ट्रैटेजी है। हमने आरकॉम पे तो इम्पैक्ट देख ही लिया है और मैं मानता हूँ कि धीरे धीरे सारे टेलीकॉम कंपनीज पे ये इम्पैक्ट मालूम पड़ेगा, क्योंकि फिलहाल टेलीकॉम इंडस्ट्री में हो क्या रहा है कि I think market share maintain करने के लिए हर टेलीकॉम कंपनी अपना दाम घटा रहा है और आई थिंक ऐसे हालात में आप ऑपरेटिंग प्रॉफिट्स की बात कर रहे हैं, बट आई थिंक टेलीकॉम में सवाल ऑपरेटिंग प्रॉफिट का नहीं है, टेलीकॉम में सवाल नेट प्रॉफिट का है, क्योंकि हर कंपनी का डेट बहुत ज्यादा है, तो आप डेट सर्विस कर सकते हो या नहीं, I think that is a big challenge. तो टेलीकॉम मुझे मेरे ख्याल से सिर्फ टेलीकॉम कंपनीज को नहीं बल्कि जो बैंक्स ने उन्हें कर्जा दिया है उनके लिए भी बहुत बड़ा इश्यू है। तो हम तो टेलीकॉम पे नेगेटिव है फिलहाल।
हम्म, बिल्कुल। खैर टेलीकॉम पर तो इस समय संकेत भी जिस तरह के हैं थोड़ा गड़बड़ ही है यहाँ पर। राकेश, एक बार आप एडीजी ग्रुप के स्टॉक्स को देखिए। यहाँ पर अब हमने देखा था एक तो आरकॉम बाउंस करने की कोशिश कर रहा है, रिलायंस कैपिटल पर खबर आई है कि इन्होंने फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन से करीब ढाई हज़ार करोड़ रुपए जुटाए हैं, लेकिन अब जो संभावना है पूरी वो ये है कि आरकॉम जितना ऊपर जाएगा बिकवाली बढ़ेगी उस पर। आपका व्यू क्या है इस समय?
देखिए मिहिर, आरकॉम में एक चीज, एक तो ये स्टॉक एफएनओ के अंदर है, लॉट साइज काफी बड़ा है। कल से काफी हमें भी काफी रिटेल निवेशकों की क्वेरीज आ रही थी आरकॉम बढ़ रहा है, तो मिहिर मैंने उनको यही सजेस्ट करा था कि ये पुल बैक है, पुल बैक एक्सटेंड कर सकता है। अगर आपको ऐसे ही स्टॉक में प्ले करना है तो देन अलंकित एक कैश में स्टॉक है जहां टेक्निकल स्ट्रक्चर ज्यादा कंफर्ट है, रिटेल पार्टिसिपेशन वीक है, जहां पर मुझे लगता है कि 48-50 रुपीस के लेवल्स देखने को मिल सकते हैं। मिहिर जिस तरीके से आरकॉम है इसमें भी कोई रूल आउट नहीं कर, कर, कर सकता है कि ये स्टॉक 20% 25% नहीं बढ़ सकता है, बट बिल्कुल हम इससे दूर रह रहे हैं। अगर ऐसे ही लो प्राइस स्टॉक में जाना है तो अलंकित को प्रेफर करेंगे, जहां पे मेरा मानना है 33.80 के स्टॉप लॉस के साथ बाई किया जा सकता है 48 से 50 रुपीस के टारगेट के लिए।
आरकॉम बहुत वोलेटाइल है, पिछले हफ्ते साढ़े नौ के स्तर पे पहुंच गया था, वहां से तीस परसेंट चढ़ चुका है एक ही हफ्ते के अंदर अंदर। तो ये वोलेटिलिटी है जो स्टॉक पे अब और भी हावी हो सकती है। लेकिन साक्षी, ब्रोकिंग हाउसेस के रिपोर्ट्स पे कौन से स्टॉक्स हैं जिसमें फोकस पॉजिटिव है, खरीद के चल सकते हैं?
एब्सोल्युटली। लिकर स्पेस से यूनाइटेड स्पिरिट्स अभी एडलवाइस के रडार पर है, काफी बुलिश है इस स्टॉक पर। खरीदारी की सलाह के साथ 3710 के टारगेट्स अब उन्होंने दिए हैं। कीमतों में बढ़त को एक पॉजिटिव ट्रिगर मान रहे हैं और लगातार कंपनी की तरफ से जो लागत में कटौती है उसको भी एक पॉजिटिव ट्रिगर के तौर पर देखा जा रहा है। उनका यह भी मानना है कि एफ आई सेवनटीन से एफ आई नाइनटीन तक अगर देखा जाए तो ईपीएस सालाना आधार पर 45% तक की जंप दिखा सकता है, इसलिए इतने ऊपर के टारगेट्स अभी दिए हैं। 3200 के रेंज में अभी ये शेयर चल रहा है, लेकिन 3700 के भी ऊपर के टारगेट्स अब यहाँ पर दिए हैं। सीएसई की बात करें तो मोतीलाल ओसवाल ने यहाँ पर पॉजिटिव कवरेज दी है सीएसई पर खरीदारी की सलाह के साथ 1360 के टारगेट्स दिए हैं। जो नया पावर परचेजिंग अग्रीमेंट साइन किया है धारीवाल प्रोजेक्ट ने 185 मेगावाट्स का, उसके लिए काफी पॉजिटिव है और उसी की वजह से यहाँ पर टारगेट्स ऊपर की तरफ दिए हैं। साथ ही जी एंटरटेनमेंट, यहाँ पर भी मक्वारी की एक पॉजिटिव रिपोर्ट आई है, आउट परफॉर्म की रेटिंग दी है, 615 के टारगेट्स यहाँ पर उन्होंने दिए हैं। सेकंड हाफ ऑलरेडी शुरू हो चुका है, यहाँ पर ग्रोथ में और भी बढ़त देखने को मिल सकती है, ऐसा उनका मानना है।
मार्जिन फ्रंट पर और सरप्राइज देखने को मिल सकता है। यहाँ से मार्जिन जो है काफी अच्छे रफ्तार से बढ़ते हुए नजर आ सकते हैं। करंट प्राइस 540 का है, लेकिन काफी अच्छे अपसाइड के साथ 615 के टारगेट्स दिए हैं। डिस्क्लेमर भी दे दें कि हमारे एसएल समूह की कंपनी है जी एंटरटेनमेंट, जिसके माध्यम से ये चैनल देखा जा रहा है। आखिर में फ्यूचर रिटेल, ये भी ब्रोकरेज हाउसेस के रडार पर है। एडलवाइज ने यहाँ पर रिपोर्ट जारी की है, बाय रेटिंग की दी है, बरकरार रखी है। लक्ष्य यहाँ पर 628 का दिया है। रिटेल सेक्टर की अगर बात करें तो फ्यूचर रिटेल उनकी टॉप पिक है। सेम स्टोर सेल्स ग्रोथ, यहाँ पर काफी एनकरेजिंग ग्रोथ देखने को मिला है और मार्जिन में भी सुधार को एक पॉजिटिव ट्रिगर के तौर पर देखा जा रहा है।
हम्म, बिल्कुल। हाँ, तो ये वो स्टॉक्स हैं जिस पर आपको नजर रखनी चाहिए। आज ब्रोकरेज हाउसेस की रिपोर्ट्स यहाँ पर आई हुई है। इसमें फ्यूचर ग्रुप, फ्यूचर रिटेल, इस पर आपका व्यू क्या है राकेश, फ्यूचर रिटेल पर? बिकॉज हाल ही में किशोर बियानी जी ने फ्यूचर रिटेल की नई स्ट्रैटेजी भी अनवील की है, जिसे वे रिटेल 3.0 कह रहे हैं।
देखिए मिहिर, ये एंटायर ग्रुप ने एक अच्छी खासी शेयर होल्डर वेल्थ क्रिएट करके दी है और फ्यूचर रिटेल देखें तो टेक्निकल स्ट्रक्चर अच्छा है, बट अगर आप ट्रेडिंग या निवेश के नज़रिए से बात करें तो मौजूदा स्तरों पर मुझे एक स्टॉक इस ग्रुप से अच्छा लगता है, वो है फ्यूचर इंटरप्राइजेस, जिसको मैंने 32, 33 के अराउंड भी इसी चैनल पर आपके यहाँ भी रिकमेंड किया था और मुझे लगता है इस स्टॉक ने 44, 45 के अराउंड एक बड़ा बेस बना लिया है और इस स्टॉक को अगर आप बाय करते हैं तो यहाँ पर 68, 70 के लेवल्स देखने को मिल सकते हैं दो से तीन महीने के अंदर।
अच्छा मिस्टर हरिहर, सीएससी ना न्यूज फ्लो में भी है और ब्रोकिंग हाउसेस के रडार पर भी है। सब्सिडरी धारीवाल को एक मेगावाट का पीपीए मिला है, पॉजिटिव खबर है, कितना ड्राइव कर सकती है स्टॉक को सर?
देखिए पॉजिटिव तो है, पर मेरे ख्याल से सीएससी के लिए सबसे बड़ा ट्रिगर वो होगा जब उनके जो यू नो रिटेल सब्सिडरी है Marks and Spencer, I think उस पर कोई क्लैरिटी आएगा, क्योंकि जब वो होगा तब आई थिंक कंपनी में थोड़ा वैल्यू एक्सप्लोजन हो सकता है। करंट उनका जो पावर बिजनेस है, आई थिंक पावर बिजनेस मुझे नहीं लगता कोई पॉजिटिव अल्फा मिलेगा। I think we have to wait for what happens in the Marks and Spencer business. फिलहाल तो हम लोग ये स्टॉक पे न्यूट्रल है।